इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे Indore से Jabalpur के बीच बनने वाला 342 किलोमीटर नई Railway Line के लिए इस बार के रेल बजट में कितनी राशि मिली है और इस नई Railway Line का क्या है अपडेट। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। इस बार के रेल बजट में Indore से Jabalpur के बीच नई Railway Line के लिए 514 करोड़ की राशि आवंटित की गई है। यह Railway Line कुल मिलाकर 342 किलोमीटर लंबी होगी, जिसका काम दोबारा चालू होगा इस वर्ष। Jabalpur से Indore तक नई Railway Line के लिए आखिरकार रेलवे ने बजट स्वीकृति कर दिया है। रेल लाइन का काम शुरू करने के लिए रेलवे ने राशि की स्वीकृति करते हुए पिछले साल सिर्फ एक लाख रुपए की ही स्वीकृति की गई थी। वहीं मदन महल रेलवे स्टेशन में चल रही रीडेवलपमेंट कार्य को रफ्तार देने के लिए भी अलग से 15 करोड़ रुपए की स्वीकृति दी गई है। मध्य प्रदेश में चल रही परियोजनाओं को रफ्तार देने के लिए और नई Railway Line बिछाने के लिए स्टेशन को विश्व स्तरीय बनाने के लिए इस बार के रेल बजट में बहुत कुछ मिला है। लगभग 13,607 करोड़ की राशि आवंटित की गई है, जो कि अकेले पश्चिम मध्य रेलवे के Jabalpur, भोपाल और कोटा मंडल की परियोजनाओं को रफ्तार देने के लिए काफ़ी रहेगा। और ऐसे में आने वाले समय में पैसेंजरों के लिए मिलने वाली सुविधाओं का तो एक्सटेंशन होगा ही, साथ ही फ्रेट कॉरिडोर का भी शिलान्यास और इस रास्ते से मालगाड़ी ट्रेनों का भी परिचालन सुरक्षित हो सकेगा। उम्मीद करते हैं कि आज का यह लेटेस्ट वीडियो अपडेट आपको पसंद आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करें और साथ ही चैनल को करें सब्सक्राइब नई ट्रेनों के अपडेट के लिए।